ये सवाल तो RJD और बीजेपी के नेताओं से पूछा जाना चाहिए। नवल किशोर जी आपके पास आते हुए, उसके बाद संजय टाइगर जी आपके पास लौटूंगी मैं। अब ये तो बात सही है कि आप लोग भी इंतजार में बैठे रहते हैं कि बीजेपी को छोड़े हमारे साथ आए, फिर कभी आपको भी छोड़कर वो उधर खिसक लेते हैं, तो ये तो स्थिति है। क्या है तैयारी आप लोगों की? 24 के लिए नीतीश कुमार पीएम मटेरियल दिखाई दे रहे हैं RJD को, और उसके पहले तेजस्वी यादव को बना दे मुख्यमंत्री।
देखिए देखिए आप जिस तरह जिस तरह आप डिस्कशन करा रहे हैं और उपेंद्र कुशवाहा जी को इतना महत्व देते हैं, पता नहीं आपको क्या उन पर इतना समझ में आता है। जिस उपेंद्र कुशवाहा को आप कह रहे हैं, उनके प्रवक्ता कह रहे हैं कि उपेंद्र कुशवाहा नीतीश कुमार का तब मदद करते हैं जब कमजोर होते हैं, और वो खुद ही कह रहे हैं कि अभी लाचार हैं, तो जब लाचार है तो आप छोड़ के क्यों गए?
हम्म। हम्म।
नंबर एक। नंबर दो, यह बात उनको समझ में नहीं आती है उपेंद्र कुशवाहा को कि वो तो एक गठबंधन के 2020 में चेहरा भी थे, अपना भी विधायक एक जीत नहीं पाए।
हम्म।
पहले अपना पहचान और अपनी अपनी जो समझदारी है उसको तय करें कि वो क्या बनना चाहते हैं।
हम्म।
आप किसी दल की बात करते हैं, जदयू की बात करते हैं, आप उपेंद्र कुशवाहा की बात करते हैं, प्रशांत किशोर छोड़कर चले गए, क्या हुआ?
हम्म।
वो तो वाइस प्रेसिडेंट थे, वो तो सब, ये तो मात्र सब ये संसदीय बोल के अध्यक्ष हैं।
हम्म।
आरसीपी सिंह चले गए, क्या हुआ जदयू का? जिस तरह का बात कह के और एक माहौल तैयार करना चाहते हैं उसमें कोई सच्चाई नहीं है।
हम्म। हम्म।
जहां तक भाजपा का सवाल है, आप कहते हैं नीतीश कुमार अकेले क्यों नहीं लड़े, भाजपा क्यों नहीं अकेले लड़ी?
आप लोग चाह ही रहे हैं क्या यही कि जेडीयू के बड़े बड़े नेता छोड़ छोड़ कर जाएं और उसके बाद जो मंशा है RJD की वो पूरी हो जाए?
भाजपा तो जदयू से और समता से बड़े दल थी। नहीं नहीं नहीं, ये देखिए वो नेता नहीं, देखिए उपेंद्र कुशवाहा अगर नेता होते, अगर उपेंद्र कुशवाहा नेता होते तो उनके पीछे जनता होती ना।
हाँ, अब जेडीयू का कुनबा खाली होने से RJD खुश है क्या? हाँ।
जब वो जदयू में आए तो उनके सारे दल के 90% जो कार्यकर्ता और नेता थे वो RJD में शामिल हुए, वो आपको पता नहीं है क्या?
हम्म।
तो इस तरह का अगर वो केवल अपने इच्छा के लिए कहीं जाना चाहते हैं, अगर भाजपा के पास तो वो आ, आ, मानव संसाधन राज्य मंत्री थे, क्यों छोड़कर भाग गए?
हम्म। हम्म।
ये तय करना पड़ेगा ना। स्थिरता, देखिए स्थिरता में अंतर है।
हम्म। हम्म।
अगर जदयू जदयू और नीतीश कुमार जी जहां जाते हैं दल जाता है, सिर्फ नेता नहीं जाता है, और वह एक कॉन्टेक्स्ट में जाता है। जब RJD के साथ है तो उन्होंने बोला ये बात और खुले तौर पे बोला कि 2017 में भाजपा के साथ जाना एक एक भूल थी, और आज उन्होंने उसके बाद भी बोला कि अब अब तो पहले अब तो मर जाएंगे फिर भी नहीं जाएंगे भाजपा में, और पूरे पूरे देश में यह संदेश दिया है कि जो भाजपा के साथ रहेगा वो समाप्त हो जाएगा, क्योंकि भाजपा अपने गठबंधन
हम्म। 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 सर यही बयान उन्होंने तेरह में भी दिया था। सर यही बयान उन्होंने तेरह में भी दिया था। हाँ, अगर नीतीश जी के बयानों की बात होगी तो फिर उन्होंने जितना जमकर RJD को कोसा उतना ही बीजेपी को कोसा।
नहीं नहीं वो उसको भी देखिए, अगर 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 आप नहीं उस उसको भी उसका भी जवाब उन्होंने दिया है, उसका भी जवाब उन्होंने दिया है, उसका भी जवाब दिया है।
तराजू पर दोनों बराबरी पर आकर खड़े हो जाएंगे सर, अगर मैंने बयान निकाल लिया नीतीश कुमार के, तो दोनों ही नेताओं के बारे में, चाहे वो RJD के हों चाहे वो बीजेपी के हों।
हाँ।
नहीं नहीं, देखिए, बीजेपी का बिहार में अपने आप में कोई पहचान नहीं।
ठीक है, उसका भी जवाब दिया है, लेकिन अब संजय टाइगर जी आपके पास आते हुए वो कह रहे हैं उपेंद्र कुशवाहा के पास तो कुछ है नहीं, जनता तो उपेंद्र कुशवाहा के साथ खड़ी है नहीं, बीजेपी जितना भी कोशिश कर ले उनके साथ जाने की कोई फायदा तो होने वाला नहीं है।
देखिए, सच्चाई ये है कि अब नीतीश कुमार जी के पास कुछ भी नहीं रहा। एक तो उन्होंने गलती की कि बार बार जनादेश का अपमान किया, पार्टी के कार्यकर्ताओं को, नेताओं को और अपने समर्थकों को विश्वास में लिए बिना तेजस्वी को आगे का नेता घोषित कर दिया, उनको नेतृत्व सौंपने की बात कह दी।
हम्म।
तो दल के अंदर जो कसमसाहट है, छटपटाहट है, उसी का परिणाम है कि उपेंद्र कुशवाहा जी अलग हो गए। ये शुरुआत है, जनता दल यू के विघटन की शुरुआत हो गई है। और मुझे लगता है कि जनता दल यू के लिए सबसे बड़ा संकट है अस्तित्व को बचाना। इसीलिए राष्ट्रीय अध्यक्ष उनके जो हैं ललन सिंह जी, वो बयान कुछ और दे रहे हैं, नीतीश जी का बयान कुछ और था।
हम्म। हम्म।
ऐसी स्थिति सांप छुछुंदर की स्थिति हो गई है, न उगलते बन रहा है न निगलते बन रहा है। और इसका नुकसान किसको हो रहा है?
हम्म।
देखिए, बिहार में राजनीतिक अस्थिरता उत्पन्न हो गई है। संवैधानिक रूप से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, लेकिन उनकी स्थिति बहादुर शाह जफर की है, जो अंतिम मुगल शासक था।
हम्म।
सत्ता की कमान ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में थी, तो तेजस्वी के हाथ में सत्ता की कमान है। संवैधानिक मुखिया नीतीश कुमार है। अब राष्ट्रीय जनता दल उनका संवैधानिक दर्जा भी छीनने के लिए आतुर है।
हम्म। हम्म।
कभी जगता बाबू कहते हैं कि तेईस में ताजपोशी ते, ते, होगी तेजस्वी की। अभी राष्ट्रीय जनता दल के विधायक मंडल जी बोल रहे थे कि वक्त आ गया है तेजस्वी के ताजपोशी का।
हम्म।
तो ब्यूरोक्रेसी के अंदर, कार्यपालिका के अंदर असमंजस है कि भाई कौन है मुख्यमंत्री, कल कौन होगा मुख्यमंत्री, और विकास पूरी तरह ठप है।
हम्म।
और जो हम बार बार कहते थे कि बिहार में क्या है लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति, हत्याएं हत्याओं का दौर जारी है, लूट डकैती हो रहा है, पुलिस बल पे लोग हमला कर रहे हैं, अपराधी को पुलिस से छुड़ा कर ले जा रहे हैं।
हम्म।
तो पूरी तरह जंगल राज जिसको हम कहते थे, जिस पर इनको तिलमिलाहट होती थी, तमगा हमने तो नहीं दिया था, माननीय उच्च न्यायालय ने दिया था जब लालू राबड़ी जी का शासन था। उसी के।
ठीक है सर, रोहित सिंह हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उपेंद्र कुशवाहा उनके साथ मौजूद हैं, वो बातचीत कर रहे हैं, सुनते हैं।
तरीके के बयान आए हैं, उसके बाद ललन सिंह का बयान तेजस्वी यादव को लेकर, और आपने खुद भी तेजस्वी यादव के नाम पर ही पार्टी छोड़ दी है।
देखिए, ललन सिंह जी का जो बयान आया है, उस बयान से तो बिल्कुल यह बात प्रमाणित है कि मेरा स्टेप सही दिशा में है। जो इशू हमने उठाए हैं वह इशू जनता का इशू है, क्योंकि एक तरह से ललन सिंह जी का बयान जेडीयू के लिए बैक फुट पर जाने जैसा बयान है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक बार नहीं, कई बार बंद कमरा में नहीं, सार्वजनिक मंचों से, यहाँ तक कि mahagathbandhan विधानमंडल दल की मीटिंग में उन्होंने बाजाबता घोषित किया कि अब अगला tejashwi yadav. तो मुख्यमंत्री जी के कहने के बाद अब ललन सिंह जी का बयान उसके ठीक उलट आना, तो इससे तो nitish kumar जी का जो नेतृत्व है उस पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। nitish kumar जी के बारे में जनता दल यूनाइटेड का एक एक व्यक्ति कहता है कि सर्वमान्य नेता है, तो सर्वमान्य नेता की बात।
उपेंद्र कुशवाहा अलग हो चुके हैं nitish kumar से। अब nitish kumar उनकी पार्टी पर निशाना साधते हुए और इस बात का दावा करते हुए बहुत जल्द उसमें फूट पड़ने वाली है।